Hello and welcome friends, स्वागत है आप सभी का YouTube channel masters in ethical hacking पे। तो दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूं internet of things यानी iot से जुड़े एक बहुत ही ज़बरदस्त टूल के बारे में। इंटरनेट पे अगर हम बात करें काम की वीडियोस की तो वो हमें बहुत कम देखने को मिलती हैं, और अगर हम iot की बात करें या internet of things की बात हम करें तो इससे रिलेटेड जो वीडियोस हैं बहुत कम हमें देखने का मौका मिलता है। गाइस कई बार जो आप मूवीज़ में देखते हैं कि ट्रैफिक सिग्नल्स पे भी कोई व्यक्ति किस तरह से अपनी मर्ज़ी से उसे चला लेता है, या फिर ऑनलाइन सीसीटीवी कैमराज हो गए, या फिर मशीनें हो गई। कई बार ऐसी खबरें हमें सुनने का मौका मिलता है कि भाई इंडस्ट्री में कोई भी मशीन पे जो हैकर्स है उसने हमला कर दिया। इस तरह की जो चीज़ें हैं वो iot के अंदर आती है। तो इंटरनेट से जुड़ी कोई भी चीज़, चाहे आपका मोबाइल फ़ोन है, लैपटॉप है, डेस्कटॉप है, इंडस्ट्री की बड़ी बड़ी मशीनें हैं, सीसीटीवी कैमराज हैं, या फिर आप बोलिए refrigerator, washing machine, air conditioners जो कि मतलब वाईफाई से कनेक्ट होकर एक नेटवर्क बनाते हैं, इवन आपकी स्मार्ट वॉचेस भी। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो इंटरनेट से जुड़ी हुई हैं। घर के सिक्योरिटी अलार्म्स वगैरह भी इंटरनेट से जुड़ी हुई होती जुड़ी हुई चीज़ें हैं, इन्हें ही iot बोला जाता है, यानी इंटरनेट से जुड़ी हुई चीज़ें बोला जाता है। तो गाइस इस तरह के वीडियोस यानी कि हैकिंग वगैरह से रिलेटेड, बग हंटिंग से रिलेटेड, पेनेट्रेशन टेस्टिंग से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस इंटरनेट पे आपको आसानी से मिल जाएंगे, लेकिन iot से जुड़े हुए वीडियोस हमें बहुत कम देखने का मौका मिलता है। अगर मैं बात करूँ फ्यूचर की तो आने वाले समय में iot ही एक बहुत बड़ा फ्यूचर है। आपने मूवीज़ वगैरह के अंदर भी देखा होगा कि गाड़ियों को लोग हैक कर लेते हैं या जीपीएस सिस्टम वगैरह, वो सारी चीज़ें। तो internet of things की सिक्योरिटी अपने आप में एक बहुत बड़ा सवाल हमारे लिए खड़ा करता है, क्या internet of things यानी iot से जुड़ी हुई चीज़ें पूरी तरह से सिक्योर्ड हैं या नहीं है। तो गाइज आज मैं ऐसे ही बहुत ज़बरदस्त टूल के बारे में आप लोगों को बताने वाला हूं जिसकी मदद से आप iot की जो सिक्योरिटी है वो चेक कर सकते हैं। यानी कि अगर आप iot से रिलेटेड फील्ड में अपना फ्यूचर बनाने का सोच रहे हैं या फिर iot में जाने के बारे में या iot को किस तरह से टेस्ट किया जाता है इस बारे में अगर आप सोच रहे हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत काम का साबित हो सकता है। पूरा मैंने प्रैक्टिकल करके बताया। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। एंड मैं आपको बता देता हूँ आज जिस टूल का हम यूज़ करने वाले हैं उसका नाम है होम पाउंड। ये एक फ्रेमवर्क है जो आपको फीचर प्रोवाइड करता है ऑडिट एंड पेनिट्रेशन टेस्टिंग के, यानी जिसकी मदद से आप कंपनी की जो डिवाइसेस हैं उन्हें पेन टेस्ट कर सकते हैं, जिनमें चाहे आपकी ब्लूटूथ डिवाइसेस हैं, लो एनर्जी ब्लूटूथ डिवाइसेस हो गई, वाईफाई हो गया या कोई भी चीज़। तो अगर इनके अंदर कोई भी कमी है तो you can secure your Bluetooth and WiFi and all the IoT devices which are connecting. तो हम कई बार बोलते हैं कि एनमैप जो है एक ऐसा टूल है जिससे ओपन हम वेबसाइट वगैरह को चेक कर लेते हैं कि वो किस तरह की है, उनके अंदर कोई लूप होल तो नहीं है। लेकिन ऐसे ही अगर हम iot की बात करें तो iot के मामले में होन पाउंड जो है इसे स्विस आर्मी नाइफ के नाम से भी जाना जाता है और IoT devices के लिए काफ़ी अच्छा टूल है। यानी iot को आप चेक कर सकते हैं, सिक्योर कर सकते हैं, ये बहुत अच्छा टूल है। तो चलिए गाइस मैं इसी के बारे में आज आप लोगों को बताने वाला था।
यूज़ और इंस्टॉल करना इसे बहुत आसान है, ऑलरेडी मैंने किया हुआ है। तो अब सवाल आता है कि इसे कैसे यूज़ करना है। तो सबसे पहले हम इसका जो एक्टिवेशन है उसे एक्टिवेट कर लेते हैं और उसके बाद हम इसे यूज़ करेंगे। तो guys I will show you, यहाँ पे मैंने एक और इंस्टॉलेशन चलाई हुई है। तब तक ये चलता है, हम अपना वर्क जो है उसे जारी रखते हैं। तो मैं यहाँ आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले आपको यहाँ पे जो फोल्डर है होम पाउन उसके अंदर जाना है, क्योंकि अगर आप इसे गिट क्लोन कर लेते हैं जैसे कि वहाँ पे दिया हुआ है, तो गिट क्लोन करने के बाद आपको सीडी कमांड से फोल्डर के अंदर जाना होगा। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं होम पाउन, यानी ये जो फोल्डर है उसके अंदर हम चले जाएंगे, C D for change directory. उसके बाद एल एस से इसके अंदर जो भी फाइलें हैं उन्हें हम देख सकते हैं कि इसके अंदर कौन-कौन सी फाइलें हैं। और इंस्टॉल तो करना आसान है, डॉट स्लैश करके सूडो करके आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो इसमें थोड़ा थोड़ा नहीं बहुत टाइम लगता है, तो इसके बारे में तो आपको इंस्टॉल जस्ट कमांड देनी है, ईजीली ये इंस्टॉल हो जाएगा। सवाल था कि इसे एक्टिवेट कैसे करें। इंस्टॉल करने के बाद आपको ये जो कमांड है ये एंटर कर देनी है, एंड आफ्टर दैट कमांड यानी कि सोर्स होम पाउन, ये मतलब जब तक आप एक्टिवेट नहीं करेंगे तो ये काम नहीं करेगा। So first of all you need to activate this. और जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे, ये देखिए इंस्टॉल करने के बाद आपको एक्टिवेट करना है और पाइथन से ये जो टूल है इसे आप यूज़ कर सकते हैं। सो गाइज ये देखिए डॉट स्लैश से ये इंस्टॉल हो जाएगा। तो ये प्रोसेस तो यहाँ पे बता ही रखा है। अब चलिए हम अपने काम की तरफ आगे बढ़ते हैं। जैसे ही ये एक्टिवेट हो जाएगा आप इसे यूज़ कर सकते हैं पाइथन की मदद से। और जो टूल का नाम है वो आपको लिख देना है। टूल का नाम है होम पी डब्ल्यू एन, ये कैपिटल है, मतलब केस सेंसिटिव है तो आपको कैपिटल ही लिखना होगा, P W N dot P Y. और उसके बाद लिख दीजिए dash H dash H for help, यानी कि इस टूल को किस तरह से यूज किया जा सकता है ये आपको बताएगा। And let's wait and watch क्या हमें दिखाता है। तो इंस्टॉल करना, क्लोन करना, एक्टिवेट करना, एक वर्चुअल एनवायरनमेंट में चलाना, यहाँ तक आपको ये जो टॉपिक है वो क्लियर हो गया होगा। आप देख सकते हैं इसके लुक को तो काफ़ी सही दिया गया है। And here we are also writing, हम एक कमांड लिखेंगे यहाँ पे और उसके बाद चेक करेंगे किस तरह से काम करता है। ओह, परमिशन डिनाइड, दैट मीन्स कि हमें इसे चलाना होगा पहले सूडो से। <clears throat> सूडो के बाद आपको लिखना है टूल का नाम, that name of the tool. Guys इसकी स्पीड स्लो है बिकॉज ऑफ आप देख सकते हैं कि एक और मैंने सेटअप चलाया हुआ है उसकी वजह से, और वो भी बहुत ज़बरदस्त टूल है जिसका वीडियो हम कल देखेंगे, आ, क्योंकि इसे इंस्टॉल होने में बहुत टाइम लग गया। आप भी जब होम पाउंड को इंस्टॉल करोगे तो ये बहुत टाइम आपका खाएगा क्योंकि इसमें बहुत सारे टूल्स वगैरह जो हैं वो इंस्टॉल होते हैं। तो let's go, the name of the tool is okay. तो सूडो से आप इसे रन कर लीजिएगा एक बार, तो ये जो एरर है वो एरर नहीं आएगी। Okay guys, now you can see it's working.
Just wait and watch, it's taking some time. Okay guys, तो आप इसे देख सकते हैं कि कोई भी चीज़ कैसे चेक करेंगे और यहाँ पे ये पूरे के पूरे इन्होंने वीडियोस बताए हुए हैं। मैं इसे इंस्टॉलेशन बता देता हूँ, आप इन वीडियोस से भी सीख सकते हैं। दूसरा, हम इस पे प्रैक्टिकल करेंगे, वहाँ से भी आपको आइडियाज़ लग जाएगा। तो इन्होंने बता रखा है कोई भी काम जो internet of things यानी iot से जुड़ी हुई चीज़ें हैं उन पर आप किस तरह से वर्क कर सकते हैं। तो here are the all the things. चलिए हम अपने काम की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे let's try to write something. सबसे पहले मैं यहाँ पे लिख के देख लेता हूँ मॉड्यूल्स, यानी इसके अंदर जो मॉड्यूल्स हैं उनकी जानकारी हमें मिल जाएगी कि इसके अंदर कौन-कौन से मॉड्यूल्स हैं। ये देखिए गाइज, यहाँ पे बहुत सारे जो मॉड्यूल्स हैं वो आपको देखने का मौका मिलेगा, जिससे आप अलग-अलग IoT device को चेक कर सकते हैं। तो there are the list of modules, ठीक है। और, अ, मॉड्यूल्स के अलावा अगर आप यहाँ पे देखो कोई भी मॉड्यूल यूज़ करना चाहते हैं तो जैसे, अ, सोडन से अगर आप कुछ यूज़ कर रहे हैं तो उसके लिए तो एपीआई देना पड़ेगा। तो सोडन को एपीआई किस तरह से देते हैं वो मैं बता दूंगा। अ, सवाल आता है कि कोई भी मॉड्यूल हम यूज़ कैसे कर सकते हैं और उसके बारे में कैसे हमें पता चलेगा। तो गाइज़ मान के चलिए अगर हम यहाँ पे देखना चाहते हैं ब्लूटूथ से रिलेटेड कोई भी चीज़ अगर हमें देखनी है तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं ब्लूटूथ, और यहाँ पे सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। तो जो भी आप यूज़ करना चाहते हैं उसका जस्ट आपको नाम लिखना है। नाम लिखने के लिए आपको सबसे पहले लोड लिखना होगा। I will show you. Let's try to type help and see what happens. Okay guys, तो हेल्प कमांड यहाँ पे रन हो गई है और ये आपको बता रहा है कि किसी भी चीज़ को कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप देखेंगे ये हेल्प, हेल्प मेन्यू दिखा रहा है। लोड से आप किसी भी मॉड्यूल को लोड कर सकते हैं। फाइंड से आप उस मॉड्यूल से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन जो है वो फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। फाइंड लिख के मॉड्यूल का नाम आप लिख दीजिए and exit, quit, banner, export, import, ये सब इसके यूज़ करने वाले टूल्स हैं। तो चलिए मैं इसे थोड़ा सा और आगे बढ़ा देता हूँ कि मोर, कोई भी मॉड्यूल को हम यूज़ कैसे करेंगे। तो मैंने यहाँ पे कुछ कमांड्स लिखी हुई हैं, आप चाहें तो ये कमांड्स यूज़ कर सकते हैं। तो फिलहाल हम यहाँ पे करेंगे डिस्कवर, लोड के बाद हम यहाँ पे लिखेंगे डिस्कवर एंड बी एल ई। इससे जो बी एल ई वाली जो चीज़ें हैं वो लोड हो जाएंगी और मॉड्यूल्स आप देख ही चुके हैं। Okay, no module name discover. Okay, तो ये दिखा रहा है कि भाई यहाँ पे इस नाम से कोई भी मॉड्यूल नहीं है। Let's try it again, write the modules. कोई दूसरा मॉड्यूल ट्राई कर लेते हैं, मतलब ये मॉड्यूल इसमें है नहीं तो हम ये ओके, ये बी एल ई मॉड्यूल्स गए हैं तो उनका नाम लिखना था। Let's check that where are the B L E modules. आप चाहें तो कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। तो गाइज़ ये देखिए यहाँ पे बी एल ई मॉड्यूल्स जो हैं ये यहाँ पे हैं, तो इनमें से कोई एक ले लेते हैं, ठीक है, जो भी आपको सही लगे। सो वेयर are, ये देखिए मान लीजिए आप, ओके सो गाइज जो भी मॉड्यूल आप यूज़ करना चाह रहे हैं उस मॉड्यूल को आपको जस्ट कॉपी करना है ओके, जो भी आपको सुटेबल लगे। तो सबसे पहले मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ और आप चाहें तो इसे राइट भी कर सकते हैं। स्लो स्पीड का रीज़न पता है, एक से ज़्यादा इंस्टॉलेशन चल रही हैं तो प्रोसेसिंग स्पीड पे थोड़ा सा फ़र्क है, जिसकी वजह से वीडियो थोड़ा बड़ा भी हो सकता है, बट चीज़ें बहुत काम की हैं, आपको समझ में आ जाएगा। Let's write the module name load, और लोड करने के बाद जो भी आपने कॉपी किया था, मॉड्यूल का नाम था, वो आप पेस्ट कर दीजिए। आफ्टर देन एंटर कर दीजिए, यानी कि ये वाला जो मॉड्यूल है उसे ये लोड कर देगा। आप देखेंगे कि मॉड्यूल जब लोड हो जाता है तो इस तरह का आता है। उसके बाद जब आप सो लिखेंगे तो इससे रिलेटेड जो इन्फो है वो आपको बताएगा कि इस चीज़ के लिए आपको क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये मॉड्यूल किस तरह से काम करता है यहाँ ये आपको दिखा रहा है। ऊपर फाइल, आईफेस, इन सारी चीज़ों का क्या मतलब है। तो मॉड्यूल को लोड करना, यूज़ करना, अगर आपके पास फाइल्स हैं तो फाइल का यूज़ कर सकते हैं। जैसे ही आपके पास सारी चीज़ें आ जाएं उसके बाद आप इसे रन लिखेंगे। वाईफाई डिवाइस और ब्लूटूथ डिवाइस कनेक्ट होना चाहिए तभी ये काम करेगा। रन करने से ये जो मॉड्यूल है वो काम करना स्टार्ट कर देगा। तो ये आपको बता रहा है cannot attach to device, no such device. That means कि हमने यहाँ पे कोई ब्लूटूथ और वाईफाई डिवाइस कनेक्ट नहीं की हुई है, इसलिए ये काम नहीं कर रहा है। अगर हमने कनेक्ट की हुई होती और एक नेटवर्क का वो हिस्सा होता तो ये हमें वहाँ से बताता उससे रिलेटेड जो भी कमियाँ हैं। तो आप समझ गए होंगे कि ये जो डिवाइस है वो किस तरह से काम करती है। अगर इस तरह का वीडियो आपको पसंद आया और आप चाहते हैं कि और भी ज़्यादा अच्छे लेवल पर इस तरह के वीडियोज़ और इन्फॉर्मेशन मैं आपको प्रोवाइड करूँ तो कमेंट बॉक्स में comment करें and like, share and subscribe करना ना भूलें। देखते रहें YouTube channel Masters in Ethical Hacking. Thank you friends, good bye.